बसपा ने राजस्थान में लगाया युवाओं पर दाव, इन दो सीटों पर प्रत्याशी की घोषित। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। मैं हूँ पराग मंद्र, आप देख रहे हैं National Chaupal. बता दें कि जिस प्रकार तमाम विधानसभा के चुनाव के मद्देनजर रखते हुए लगातार सियासी सरगर्मियाँ छाई हुई है, ऐसे में भारतीय जनता पार्टी हो या फिर कांग्रेस हो, ये तमाम मनुवादी पार्टियाँ अपने साम दाम दंड भेद की लगातार राजनीति देखने को मिल रही है और इन्हीं तमाम राजनीति के मद्देनजर रखते हुए ये कहने के अपने प्रत्याशी भी लगातार घोषित कर रहे हैं। लेकिन ऐसे भी बहुजन समाज पार्टी भी किसी तरीके से कोई कसर नहीं छोड़ रही है और अपने तमाम गाँव चलो अभियान के तहत वोट हमारा राष्ट्र तुम्हारा नहीं चलेगा नहीं चलेगा इस तर्ज पर यहाँ पर इसी के साथ साथ तमाम विधानसभा और प्रदेशों के अंदर में गाँव चलो अभियान के तहत बहुजन राज्य अधिकार यात्रा, ये तमाम बहुजन समाज पार्टी अपने वोटरों को फिर एक बार एकजुट करने में पूरी तरीके से लग चुकी है। ऐसे में बता दें कि बहुजन समाज पार्टी के माध्यम से लगातार तमाम विधानसभा के चुनाव के मद्देनजर रखते प्रत्याशी की जो सूचियाँ है वो भी लगातार जारी की जा रही है। इस वक्त बता दें कि राजस्थान से बड़ी खबर निकल कर आ रही है, जहाँ पर बहुजन समाज पार्टी ने खासतौर पर युवाओं पर दाव लगाया है और कहने की बड़ी ज़िम्मेदारी और उम्मीदवारी जो बहुजन समाज पार्टी ने युवाओं को दी है। इसके साथ साथ जो विधानसभा के चुनाव जो राजस्थान के अंदर में होने वाले हैं, पिछले वक्त जिस प्रकार विधानसभा का चुनाव जो राजस्थान के अंदर में देखा गया और खासतौर पर बता दें कि बहुजन समाज पार्टी के माध्यम से जो छह विधायक जीत कर आए थे, इसके साथ साथ ये बता दें कि बहुजन समाज पार्टी ये तीसरी सबसे बड़ी पार्टी राजस्थान के अंदर में उभर कर निकली थी और इस बार तमाम ऐसी विधानसभा की सीटें जहाँ पर बहुजन समाज पार्टी की मजबूती देखी जा रही है। बता दें तमाम ऐसी दो वो कौन सी सीटें हैं जहाँ पर बहुजन समाज पार्टी ने अपने प्रत्याशियों को जारी कर दिया है, घोषित कर दिया है। सबसे पहले बता दें करौली विधानसभा, ये करौली विधानसभा साथियों राजस्थान की, जहाँ पर रविंद्र मीना इनको यहाँ पर उम्मीदवार के तौर पर प्रत्याशी बहुजन समाज पार्टी ने बनाया है। इसी के साथ साथ बता दें कि खेतड़ी झुंझुनू जो विधानसभा है, यहाँ से बहुजन समाज पार्टी ने मनोज घुमरिया इनको अपना प्रत्याशी बहुजन समाज पार्टी से बनाया है। तो बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन मायावती इनके दिशा निर्देश के अनुसार राजस्थान के अंदर में जो विधानसभा के चुनाव होने जा रहे हैं, इन तमाम विधानसभा चुनाव के मद्देनजर रखते हुए दो सीटों पर प्रत्याशी जारी कर दिए गए। इसके पहले भी बहुजन समाज पार्टी ने अपनी पहली सूची के अंदर प्रत्याशियों की घोषणा कर दी थी। अब ये दूसरी कहने की सूची, ये दो प्रत्याशियों की सूची जारी कर दी गई है। तो ऐसे लगातार बहुजन समाज पार्टी एक के बाद एक के बाद एक अपने तमाम प्रत्याशियों की सूची जारी कर रही है। जैसे बता दें राजस्थान से खबर निकल कर आ रही है, जब तमाम ही दो दो विधानसभा की सीटों पर जो प्रत्याशी घोषित कर दिए गए हैं। इसी के साथ साथ तमाम ऐसे प्रदेश है जहां पर मध्य प्रदेश हो, विधान इसी के साथ साथ छत्तीसगढ़ हो, तेलंगाना हो, राजस्थान हो, ये तमाम अनेकों तीनों प्रदेशों के अंदर में भी लगातार बहुजन समाज पार्टी अपने प्रत्याशियों की सूची जारी कर रही है। तो ऐसे में बता दें कि बहुजन समाज पार्टी ने अब पूरी तरीके से अपनी कमर कस कस ली है और आने वाले विधानसभा के चुनाव को पूरी मजबूती से लड़ने के लिए अपनी पूरी रणनीति बना ली है। और तमाम मसले को लेकर क्या आपकी राय प्रतिक्रिया, लगातार लोग अपनी अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। आप भी अपनी प्रतिक्रिया जिस प्रकार बहुजन समाज पार्टी के अंदर में जो टिकटों का बंटवारा हो रहा है इसको लेकर क्या आपका कहना है, कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। बने रहे National Chaupal के साथ। मिलते हैं वीडियो में।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।